नेक्स्ट अब लॉगिन से स्पिलिटर्स सर्विस्स बनाते हैं अब भी जो प्रोग्राम चल रहा है वो किस लॉगिन के अगेंस चल रहा है यह पता करना है तो उसके लिए गेट लॉगिन नाम का फंक्शन है अब सीधे सर्विस बनाने से पहले छोड़े लिटे एक्जाम्बल्स बना के लिए उसके लाद हम यह भी पता करेंगे कि कौन-कौन से यूजर्स अभी लॉग्डिन है देखा जाए तो हम who am I इस utility का इस्तेमाल कर सकते है और super user mode में who इस utility का इस्तेमाल कर सकते है और फिर वो p open अदा तरीका अपना है और फिर इसके output को parse किया पर मैं ऐसा नहीं करूँगा मैं c के लिए जो inbuilt function अगरे बिदा c में उनका use करूँगा let's start cd cg ls-t cd cd system programming cd services directives network programming अब यूजर ने मैक्स 256 का हो सकता है हाला कि डॉक्यमेंटेशन यह केता है कि जो यूजर आड़ करने के लिए उतिलिटी उसके तुरू जाहा से जाधा 32 का फिर भी अपन मानके चलता है कि 200 पर चलता है तो कर यूजर 251 ज्यादा प्रक्साइल जीरो के लिए रहे हैं फिर गेट लॉगिन कॉल करना कि लॉगिन क्या करें एक स्टाटिक अलोगेशन का बेस अड्रेस रिटन करेंगा तो क्या स्टार पी वहां से अपन कॉपी कर लेका किसमें यूजर 252 यूजर जा रहे है उसके अंदर तो लेस्टो सम्थिंग लेक दिस कि हम खुदी कॉपी करते हैं 20i for i equal to 0 and star p not equal to x0 and i less than or equal to 256 कहीं कहीं documentation में यह भी लिखा मिलता है कि वह जो यूजर नेम होगा it may not be null terminated so let's play safe and i++ साथ में p++ भी करने जा है तो कहाने के बार user of i equal to star p let's compare ucc u1.3 बाना तो u1.0 u2 uniscd.h में इंकूद करना है कотри कि और अच इंकूई करना बाह क्योमें प्रिट्ट थास पांस करके लिख लीजिए अब इस सिलुड़ेटर सर्विस बना लेते हैं सर्विस में यही कोड आएगा स्रीट फॉरवर्वर्ड है हुआ मैं नाम की सर्विस बना लेते हैं ओमाय नाम की इडिलिटी बन लिए अब अन्य सर्विस बना लेते हैं cd project cd services cd input vim जैसे fs service है अपन user service dot h hash ifn dea double underscore user service double underscore hash define double underscore user service double underscore और अपकी बार ऐसा करेंगे कि हम सामने वाले से एक array का address लेंगे instead of v returning an address और v allocating memory dynamically हम सामने वाले से एक string का base address लेंगे उससे size लेंगे उस पर copy कर देंगे अब उसने का length कम pass करी तो हम जितना हो सकता है उतना copy करेंगे यह अप्रोच अपनाते हैं इस अप्रोच की भी आगे जरुरत पड़ेंगी तो इसी example में सीख लेते हैं तो वह ही who am I cons, sorry cons लिए cons नहीं आएगा char star str int z जितनी required है उससे सामने वाल अगर कम size दे रहा है तो हम जितना हो सकता उतना ही copy करेंगे ऐसा भी कर सकते हैं कि सामने आले से एक address लिया उसमें उसमें मानलो 20 दिया पर जो required है वो 25 है तो हम कितना copy कर सकते हैं गर बैक्टर 0 की दे तो 19 copy कर सकते हैं और z की वाले वपर 19 set कर देंगे ऐसा कुछ कर सकते है but I think let's do like this size let's keep it like this pause कर के लिख जिए भी फंक्शन बनाना cd src cp dot dot front slash include user service dot a user service dot c we have user service dot c include user service dot h dash dot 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 तेस्टिंग के लिए है कर यू लिट से चार कही रहता है और कर यूजर दोसो सचान का टोक्यमेंटेशन में लिख देंगे क्या आपका और ये 207 का होना चाहिए और उसे इतना सामेन आए ले चार कही रहता है सπό समतीग देशने में हम दोसका ऑपका लाए क्या प्रशा है और बालt। अखका ट्रशा प्रत ID म रhta रहता है अभिंध मुसका अग्या क्या ड़्मेट गिखेंगे के बहरय है का होना चाहिए और क्या गारंटी साम्मेला दूसर सत्ता हम करना ही रहता है क्या चाहिए और क्या विए यह साम्मेला क्या है नहीं तो स्टोरी आंगे बढ़ाते हैं char star p inti p equal to get login if p जोगर नल नहीं है तो ही काम करना है else spr 0 p equal to null है तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं नहीं extract कर पाई information अब वो success वारी के लिए एक function बना सकते हैं और सब कर सकते हैं पर ज़रोत नहीं है rarest of rare case में यह होगा अब यहां क्या तो for loop अगर रगाना है तो for i equal to 0 conditions क्या होगी star p star str sorry star p not equal to null पर यह भी ध्यान रखना है कि i less than 256 क्योंकि i256 हो जाएगा तो loop से break कर जाना चाहिए यह एक ऐसा case जिसमें sz की value हो सकता है 1000 दे साम जाना पर अपने को तो 256 के आगे नहीं जाना है तो i less than i256 तो break हो जाएगा loop loop i++ और भी कर लूप ब्रेक होने के बाद क्या str of i equal to vector 0 अब sz की value हो सकता है 256 से कम है तो उसका भी ध्यान रखना है and i i less than sz for example sz की value 4 है तो loop कब तूड़ जाना चाहिए 3 पह to sz minus 1 क्योंकि 3 पह तो loop तूड़ जाना चाहिए तो हमने size ही कम दी है comma p++ फिर एक single liner है str of i equal to star p i equal to 0 star p not equal to null sorry my mistake back plus 0 and i less than 56 and i less than sz minus 1 या इसको तोड़ा सा और simple बना सकते है int end point equal to 256 last index last index इसके बाल if if sz is less than 256 sz end point sorry end point equal to sz minus 1 and now i less than end point i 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 dot let's check it out gcc user service dot c minus i dot dot front slash include printfkda include include अब चार के केस में से सिर्फ पी आ ले लिया आप चाहें तो इसको ऐसा बना सकते हैं कि वो यह रिटर्न करें कि वह यह वो था तो इतने का पर हमने तीन ही रखा तो उस पॉइंट ऑफिस से अच्छ यूजर नेम कितने का है वो यह रिटर्न कर रहे अगर आई डिए ली तो इस गया वेल इट शुड वेल डॉकिमेंटर कि आपको और दोसों सकता हूं का लेना है वस्टेंपल ड़े सामने आदा नहीं फॉलो कर साय था था हमने प्रिकॉर्शन लिया है प्रिग्रामिं कि बात नहीं है सामने वाले ने जो एड्रेस दिया है उस पर रख दिया है और डप्रिमेंटर में लिखा हूं कि आपको और दोसों सकता लेना है और आप चाहें तो डाइनमिक पेम्री एलिगेशन वाले एक्जामपल भी इंप्लिमेंट कर सकते हैं सामने वाले से क्या लिया पॉइंटर का अड्रेस लिया तो यहां पॉइंटर तू पॉइंटर ले लो इमें लॉग करो यह सब काम भी हो सकता है फिर एक रिलीस करनी के आपको function देना है all that you can do अब यह तो किस से related हो गया कि कौन है जो लॉग इन का मतला यह प्रोग्राम जिस यूजर अकाउंट के थुरू चल रहा है हो अब कितने लोग लॉग इन करके बैठे में हो एक काम करता है कुछ यूजर अकाउंट क्रेट करता है अज अपने आपको म यह सुडो का यूज साब रहा है सुडो उसर अड टेस्ट वन पास्वड टेस्ट वन सुडो पास्वड टेस्ट वन स्ट सब्स कि धर प्स्ट वन स्ट वन एंग पास्वेश। देडें सुडो यह एंग तया टेस्ट वन पास्वड टेस्ट test2, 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 ठीक है, तो दो user accounts कीट कर दिया, तो लोग इन करता है, ssh 10.0.11, test1, कुद नो रस्नेम, क्या विला है, तो, 10.0.0.0.11 test1 at the red 10.0.0.0.11 username test1 who am i test1 either who type so yeah i get test1 equal command ssh test2 at the red 10.0.0.0.11 test2 who or sudo who the profile be a as a be a server monitor अगर का प्रोजेक्ट है वो super user account से ही चलेगा root account से ही वो चलेगा तो अब हमें वो code लिखना है हम यह भी कर सकता है p open के तुरू हम who को open कर ले और उसका output ले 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 फिर यह देखें space एक ही टाब यह साब हम पहले कर चुके हैं but instead what we are going to do is c के लिए जो functions available है उनका इस्तमार करेगी system programming का पार्ट है sorry तो उसके लिए कुछ पहले समझते है man utmp तो हमें information एक structure में मिलेगी struct utmp utmp.h को इंपूर करना पड़ेगा बहुत अलग अलग type की information है हमें मतलब है ut underscore type से तो यहां लिख लेते है ut underscore type यह एक macro है user process kernel level की process से हमको कोई मत कर नहीं user process से मतलब है तो ut type फिर ut underscore user user name यह ut underscore name size ut underscore name size 32 लिखावा ले से तो but still we'll be going for 256 but still we'll be going for 256 host name for remote login or kernel version for run level messages we'll go for ut user ut underscore user ut underscore user ut underscore user or फिर उसके अगें tv underscore sec tv underscore sec इससे मतलब रहेगा और struct कुंसा utmp header file कुंसी utmp.h और अब functions तो हमें यह functions use करना है कि ज़रे get entry get ut entry इसके तुरू हमें data मिलता जाएगा तो पहले अलग से अपन example लिखेंगे and तीन functions का के लिए तो set ut ent यह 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 हुआ हाँ हब बिसीकेली सेट UT ENT से एक मेकनीजम है उनका जिसके तुरु हमको डिटारीटीब करना है सेट UT ENT से क्या होगा कि वह जो भी हमको डेटारीटीब करना है उसकी फर्स्ट लाइन को रिफर करने के लिए इन्टर्नली कुछ किया जाएगा हमें नहीं पता utmp file का format क्या है पता होता था हम खुछ भी पार्श कर लेते हैं तो set utnt है फिर utmp file हम इंटर्नल जिए किसी mode में खुलेगी वह बन करने के लिए end utnt और information extract करने के लिए get utnt let's do it यहानी करेंगे यहानी करेंगे यहानी cd system programming cd services cd user services jam eg2.c include std io.h include utmp.h int min return 0 अब सबसे पहले struct utmp star u.h set utnt आफरी में end utnt initially u equal to get utnt तो चुकि वह internal pointer beginning में है तो first entry में लेगी while u and the while u is not null देखा जाए तो और फिर u equal to get utnt यह simple example हो गया कि initial you first line को refer करेगा अंदर आएगा अपने पास first line का data आगया फिर get utnt के वेसे next फिर next फिर next फिर next फिर next काम खतम end utnt अब as discussed हमें किससे मतलब है ut type अगर user process है तो ut user से मतलब है so if ut u dash then ut type equal to equal to user process तो हमें किससे मतलब है ut underscore user फिर यहां पे भी वह है that string might not end with backslash 0 documentation यह कहता है तो cat star p int i cat user user 257 अब उन्होंने size कितनी ले रखी है ut name size तो अपने ghost case आप से काम करना है let's check out man utmp ut name size वो जो अरे है user वला वो ut name size के ही साब से है तो यह अपनी upper limited देखा जाए तो पर इस्टेट of writing 32 और 257 वी जस्टिक तो ut name size अब information किसमें है अपने पास ut underscore user में तो p equal to u diva than ut underscore user for i equal to 0 i less than ut name size i plus plus look kata मने के रो user of i equal to backless 0 under user of i equal to star p और यहाँ p plus plus पर एक और condition यहाँ आएगी star p not equal to backless 0 sorry com and i less than ut underscore name size look खतम होने के बाद file close जाएगे end ut end यहाँ हम print करा जाते है print user percentage s यह round bracket percentage s backslash n comma user पर print करा जाते है printf list of logged in users this is eg2.c eg2.out ok e.out बनी होगे और sudo a.out तो यह आगया अब logged in time भी चाहिए तो उसके लिए time underscore tt अला कि वो int 32 वाली बात है बात स्टिल I'll go for this then you require something called struct tm star tm ptr तो सब से पहले यहाँ पहले यहाँ पहले t equal to u dash greater than ut underscore tv ut underscore tv dot tv underscore sec अब tm ptr equal to local time इसको क्या पास किया t फिर compile गते अब gcc gg2.c okay my mistake local time the implicit declaration of local time include time dotage अब वो ampersand t आएगा अब un-declared tm pptr वो tm ptr होगा हमको चाहिए क्या string चाहिए तो यह local time वाली बात आगे अब printf login time percentage s mqsn comma asc time नहीं का function है उसको यह pass कर दो tm ptr मैं तो आड़्डेस पास कर दो string का base address और कुछ समझाना है मेरे को आपको उसके लिए मैं यहाँ पर देखराइस लाइन चीज़ देता हूँ इस लाइन के अगे लोगिन टाइम मेरे है अपने को सूर से चलाएंगे तीन इंटी दारी है बट मेरा दिमाग थरा वो पर हो रहा है इस कैप से यह क्या है तो अगर आप local time का documentation देखेंगे तो string terminator backslash 0 से just पर देखराश हैं रहता है तो वो अपने को हटाना है एंड फाइनली हम जो service लिखेंगे उसमें तो अपने को अरही चाहिए login time एक का होंता है यह 101 का ले लेता हूं आ जाएगी वो string उसमें उसमें आ जाएगी तो अब यहां क्या P equal to AC time TMPTR for I equal to 0 star P not equal to backslash n backslash n हो गा होगा I plus plus comma P plus plus and then login time of I equal to star P loop खतमने के बाद login time of I equal to backslash 0 precaution लेना है so login time equal to backslash 0 and if P long in time of 0 और प्रिंट क्या कराया है login time प्रिंट कराया है वो अदिशनल गैप नहीं है पॉस्ट करके लिख लिख लिजे अगे नहीं का पॉस्ट करके लिख लिख लिए अब सर्विस कैसे बनाएंगे तो इस सेशन में में हेडर फैल में कुछ लिख देता हूं और वो आपके लिए assignment रहेगा आइडिया भी शेयर कर देता हूं करना क्या है cd src next session में इसको बना के बताऊंगा कोशिश आप करिए प्लीज कि आपको बना पाऊं cd project cd services cd include vm user service.h आइडिया क्या है वही होना क्या चाहिए जितने यूजर है उससे लिटर तीन हो सकते है चार हो सकते है उतने उससे उतने structures बने तो यह कोई link list जैसा बनना चाहिए यहां count हो तीन इसका टाइप users अगर आपको ऐसा नखता है कि users यह वर ट्लैश कर जाएगा आगी किसी के साथ तो लिट्स मेक इक दिस लॉग्ड इन यह नखता है कि जी विड्स यह पिर लॉग्ड फिर लॉग्ड इन users node, let's go for it, struct logged in users, type def, struct logged in users, log in users, log in users, function log in users, star, get, log in users, then release logged in users, log in users, star users, then release logged in users, like that, you can document it like that, you can document it like that, KSNL return, what does it mean? Extracted information, error, what does it mean? अब इससे तो क्या मिल रहा है? यूजर थोड़ी मिल रहा है? वो यूजर कैसे मिलेगा? फिर उसका अगर आपको यहां पर बिल्किल यूजर की बात नहीं करना है, तो इससे बीग नंबर कोई दिखत नहीं है, गेत लॉग इन यूजर काउंट लॉजर तो काउंट आ जाना चाहिए हात में, फिर वोईर गेत लॉग इन यूजर नेम, आइटी इन्टेक्स, कॉमा लॉग इन यूजर स्टार यूजर, तो आइडिया यह है, कि सामने वाला पहले बता करतेगा कितने यूजर लॉग दिन हैं, पहले तो वो , पहले लॉग दिन यूजर को कॉल करेगा, structure मिला structure का reference मिला फिर वो get logged in users count को call करेगा तो अभी के example के साथ से मालो 3 जवाब return है 3 होई है अब सामने आला एक loop लगाएगा जो 3 बार चलेगा पहली बार वो इस logged in username को क्या पास करेगा 0 और structure का address फिर अंदर हम link list से निकाल के देदेंगे इसी programming बना चाहिए निकाल के देदेंगे मतलब इसमें भी वो concept अपना पड़ेगा sorry निकाल के देदेंगे और यह बात नहीं होगे can start जैसे मैंने उस eg2 में किया यह eg1 में किया वैसा कुछ buffer int buffer size तो सामने वाला एक address देगा जिस पर आपन copy करेंगे कितने copy करेंगे जितने है उतने पर उसकी साइज काम है तो जितने हो सकते है उतने फिर वाइड गेट और documentation भी लिखिंग अभी है दोस्तों सत्तान करा कियेगा logged in get login time यह गेट लॉग दिन यूजर्स यूजर्स लॉग इन टाइंट लॉग दिन क्यूंकि हम नहीं चाहते हैं अब की बार हम तोड़ा अलग अप्रोच अपना रहे हैं हम ऐसा भी कर सकते हैं डाइनमिक एलोकेशन कैर स्टार रिटर्न करें फिर वो रिलीस करता बैठें नहीं अब की बार आप हमको अड्रेज दो हम आ रख देंगे लॉग दिन यूजर स्टार यूजर कॉमा कैर स्टार बफर इन टी बफर साइज काम खता होने क्या दो रिलीस करेंगा तो यह जो यहां नोड वाले स्ट्ट्टर की ज़रौत ही नहीं है वो जो सी की फाइल होगी उसमें डिफाइन करिएगा और यह चाल फंक्शन से इंप्रिमेंट करने कोशिश करिए इस पे लिंक्रीज बन जाना चाहिए कोड वो चले जो मैंने EG2.C में लिखा था लूप के अंदर नोड बनते जाए दिस में आड़ते जाए यह ट्राइड दूइंगे यह प्लीज दू संथिंग लाइक दिस की नहीं मैं कोशिश तो कूरी करो मां बली दो दिन लगे बाद में फिर अगला वीडियो नहीं तो क्या सुलिशन तो दिख जाएगा आपको गई वीडियो में उनी और फिर युदि को सुछ बेंक यस तो पहलु कि एल्स आपि यह अन्निज वीज गी ब्रृग निज दूमिंग लिकती यह थिन आफ्ट्रौ अपी